नेक्स्ट हम लोग देखेंगे tetrahydrofolate, T F sorry T H F short form में है THF, tetrahydrofolate. ये क्या होता है, tetrahydrofolate क्या होता है? आपको बताया था मैंने इससे पहले वीडियो में, देखा होगा आपने कि जो folic acid है वो हमको प्लांट और एनिमल से किस फॉर्म में मिल रहा है, पॉलीग्लूटामेट फॉर्म में मिलता है। तो हम क्या करेंगे, जो भी folic acid ले रहे हैं वो एग्जैक्टली किस फॉर्म में आ रहा है, पॉलीग्लूटामेट फॉर्म में आता है। पॉलीग्लूटामेट फॉर्म में आने के बाद ये कहाँ पहुँचता है, इंटेस्टाइन में पहुँचता है और स्पेसिफिकली पहुँचता है जेजुनम में पहुँचता है। स्मॉल इंटेस्टाइन का एक पार्ट होता है जेजुनम, वहाँ पहुँचता है। और जेजुनम में एक स्पेसिफिक टाइप ऑफ एंजाइम्स होते हैं, उस एक स्पेसिफिक टाइप ऑफ एंजाइम होता है, इसका नाम होता है folate कॉन्जुगेज। क्या नाम होता है, folate कॉन्जुगेज। और ये जो folate कॉन्जुगेज है, इस पॉलीग्लूटामेट को मोनोग्लूटामेट में और डायग्लूटामेट में कन्वर्ट कर देता है। ठीक है, मोनो को मोनो में और डायग्लूटामेट में कन्वर्ट कर देगा पॉली को, और उसके बाद ये क्या होगा, इस जेजुनम पार्ट से एब्जॉर्ब हो जाएगा। और एब्जॉर्ब होने के बाद इस जेजुनम की जो म्यूकोसल, जो जेजुनम की सेल्स हैं, जेजुनम की जो सेल्स हैं, म्यूकोसल सेल्स हैं, यहाँ भी सेल्स होंगी जेजुनम में, तो वहाँ अंदर आएगा। पहले डायरेक्टली वो एब्जॉर्ब होने के बाद कहाँ पर आता है, पोर्टल वेन में आता है। आपको पता होना चाहिए कि इंटेस्टाइन में जो भी एब्जॉर्ब होता है वो पोर्टल वेन में जाता है, पोर्टल वेन से कहाँ पहुँचता है, लीवर में जाता है। लेकिन यहाँ इंटेस्टाइन से एब्जॉर्ब होने के बाद वो पहले उस सेल के अंदर आएगा, जेजुनम सेल को, को क्रॉस करके पोर्टल वेन में आएगा। तो पहले वो कहाँ आएगा, जो आपका मोनो ग्लूटामेट है या जो आपका डाई ग्लूटामेट है वो एग्जैक्टली कहाँ पर आएगा, आपके जेजुनम की सेल में आएगा। और जेजुनम की सेल में आने के बाद फाइनली यहाँ पर फॉर्म करेगा वो tetrahydrofolate फॉर्म करेगा। क्या फॉर्म करेगा वो, tetrahydrofolate का मतलब वो फॉर्म करेगा। तो जो tetrahydrofolate है वो एग्जैक्टली क्या है, folic acid है। वो एग्जैक्टली क्या है, folic acid है, जो हमारे नेचुरल सोर्स से मिल रहा है। जब तक कि वो जीआईटी में पहुंच रहा है, मतलब बॉडी के अंदर एंटर नहीं कर रहा, वो किस फॉर्म में था, पॉलीग्लूटामेट फॉर्म में था। फिर पॉली से वो कन्वर्ट होता है काय में, folate कॉन्जुगेज नाम के एंजाइम से डाई एंड मोनो में कन्वर्ट होता है। फिर वो एब्जॉर्ब होगा और जेजुनम की जो सेल्स होती हैं उसके अंदर आएगा। और जैसे ही वो ग्लूटामेट जो आपका मोनो डाई अंदर आएगा वो फाइनली फॉर्म करेगा क्या आपका, tetrahydrofolate. क्या फॉर्म करेगा वो, tetrahydrofolate फॉर्म करेगा। और ये भी क्या है, folic acid है। तो जो tetrahydrofolate है वो कहाँ बनता है? आपके जेजुनम की जो जेजुनम एरिया है, जो स्मॉल इंटेस्टाइन का जो जेजुनम एरिया है, वहाँ की जो सेल हैं, जेजुनम की जो सेल हैं, उस सेल के अंदर tetrahydrofolate फॉर्म होता है। ये आपको बस बारे में पता होना चाहिए। तो tetrahydrofolate भी क्या है? एक folic acid है जो बॉडी के अंदर या बॉडी के अंदर फॉर्म हो रहा है। नेचुरल जो सोर्स है उसमें किस फॉर्म में है? पॉलीग्लूटामेट फॉर्म में है, लेकिन बॉडी के अंदर जो है वो किस फॉर्म में है? tetrahydrofolate फॉर्म में। बॉडी में किस फॉर्म में है? tetrahydrofolate में। और नेचुरल सोर्स में किस फॉर्म में है? पॉलीग्लूटामेट फॉर्म में। दोनों के दोनों क्या है? folic acid हैं, जो आपको पता होना चाहिए।